काफी सारे लोग पूछते हैं कि हमको कोई ऐसे टिप्स दो गोल्डन टिप्स फॉर सेल्फ डेवलोप्मेंट के लिए तो आज का वीडियो का टॉपिक वो है गोल्डन कंसेप्ट फॉर सेल्फ डेवलोप्मेंट ताही हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेख स्रोग सम्मोहन तथा वैसनमुक्ति तग्यों महाराष्ट में आकवलाव पुणे मुंबई नागपूर या हमारे हॉस्पिटल से कावी सारे लोगं से उनके प्रॉब्लेम के वारे में और फिर हम उनको सीधीयृ कांसिलिंग करते रहते आऊ guideline करते रहते हैं समधानमका करते रहते है कुछ को इनको solution लेते रहते है अच्छा जीवन जैने के लिए कोई टिप्स देते रहती है लोगों को मन को शान्ती नहीं है हैपिनेस नहीं है सब कुछ होने के बाउजित भी लोग अशान्त हैं अंदर से मन में और वो चाहते कि क्या करू मैं कि जिससे मुझे अच्छा लगेगा तो ऐसे कुछ लोग जिनको तो हम कुछ टीफ्स देते हैं आपको उताने वाला हूं उसको हम बोलते हैं गोल्डन कंसेट फ़र सेल्फ डेवलपमेट मैं बोलता हूं कि आप रोज दो घंटे टाइम निकालो डेली दो घंटा वे वो दो घंटे में करना क्या है वो दो घंटा आप कभी भी निकाल सकते है मगर आप सुबह निकालते है या रात को निकालते है कभी भी निकालो मगर दो घंटा निकालना जरूरी है अब दो घंटा आप डिवाइड कर सकते हैं नंबर एक मतलब 15-15 मिनिट के चार स्लोट है 15 मिनिट चार माले एक घंटा तो 15 मिनिट पहले अपने खुद के साथ में कि मैं कौन हूँ कूए माई मैं कौन हूँ को हम और उसकी discovery करना उसके बारे में सोचना कि मैं कौन हूँ मेरा आने का मकसद क्या है ये दुनिया में मैं क्या करने आया हूँ तो वो 15 मिनिट आरा मिनिट आपके माबाप के साथ में यह होगे साथ मले एक घंटा हो गया है अँआ हो सकता है कि यह जो है यह आप एक साथ समय बिता सकते हो पतनी, माबाप और बच्चे 45 मिनिट यह अलग अलग बिता सकते हो जैसे भी आपको लगे हो फिर नेक्स्ट 30 मिनिट जो है 30 मिनिट वो आप गयायम करते हो exercise और ऐसी exercise जिसमें आपको पसिन आ जाएगा ऐसी exercise कर रहे हो रोज तो ऐसे हो काँ देड़ गंटा फिर बच्चे 30 मिनिट तो उसमें से 10 मिनिट आप नेचर के साथ में हो निसर्ग के साथ में वहां आपका टाइम दे रहे हो तो फिर निसर्ग के साथ में रहना और exercise करना walking, jogging यह आप combine कर सकते हैं फिर दस मिनिट आप gratitude में रहे सकते हो, कृतनेता विक्त करना, भगवान के प्रति कृतनेता विक्त करना, जो आपके जीवन में महत्व के लोग हैं, जो आपके जीवन में योगदान दिया हैं, उनके प्रति कृतनेता विक्त करना, हो सकता है कि मन के मन आप कृतनेता कर सकते हो या फिर उनको बोल सकते हो, communicate कर सकते हो, जेदी लोग है आपके अस पास तो, उनको thank you बोल सकते हो, धन्नेवाद दे सकते हो, आपके माबाप को आप धन्नेवाद दे सकते हो, जो लोग है जोनोंगोंगोंने आपके जीवन में time आप दे सकते हो 10 minute का और 10 minute आप आपकी जो तीन वीजन से main goals of life तो उसके लिए आप 10 minute दे सकते हैं उसका planning करना उसकी strategy तयार करना उसके बारे में सोचना उसमें आप दे सकते हैं जैसे आप यह दो घंटे आप रोज देते हो तो देखो एक साल भर आप करेंगे तो कहीं के कहीं आप निकल जाओगे, कहीं के कहीं निकल जाओगे आप, आपको देखेंगा एक साल में मैंने किती तरक्की करके रखी है, कितना फायदा, कहां मैं था और आज कहां हो गया, ऐसा आपको मालूम पड़ेगा, दिखेंगा, रिजर्स में दिखेंगा, आपका जोग देना पसंद करेंगे आपके टीम अच्छी तयार हो जाएगी जो आप चाहूंगे वो आपके लिए संबहूंगा तो जरूर आप यह करके देखो और आपके जो जो फीड़बैक है वो जरूर कॉमेंट बॉक्स में लालो ता कि हमको भी मालूम बढ़ेंगा कि आपके क् तो यह वीड़बैक आपको अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो और थैंक यू पर वाचिंग दीओ थैंक यू